Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ B.Ed PRT case को ब्रीफली डिस्कस करने वाली हूँ। आज से दो तीन दिन पहले आप सभी ने ये न्यूज़ देखी होगी जहाँ पर आपका बीएड वालों का सीटेट का रिजल्ट रोक लिया गया है। यहाँ से स्टूडेंट्स के मन में दो डाउट निकल कर आते हैं। पहला डाउट तो ये निकल कर आता है कि क्या आने वाली जो वैकेंसीज़ हैं उनमें बीएड वाले स्टूडेंट पीआरटी पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे या फिर नहीं होंगे। दूसरा डाउट ये निकल कर आता है कि जो अभी KVS का एग्ज़ाम हुआ है उसमें ऐसे स्टूडेंट्स जिन्होंने बीएड कर रखी है और पीआरटी का एग्ज़ाम दिया है तो क्या उनका रिजल्ट तो नहीं रोक लिया जाएगा। इन दो चीज़ों को आज मैं इस वीडियो में ब्रीफली डिस्कस करने वाली हूँ। सबसे पहले तो ये डिस्कस करते हैं कि आने वाली VACANCY जैसे आपका DSSSB हुआ, क्या DSSSB में बीएड में आपके जो स्टूडेंट्स हैं उनको पीआरटी पोस्ट के लिए एलिजिबल किया जाएगा या फिर नहीं किया जाएगा। देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम जो है वो उन स्टूडेंट्स को हो रही है जिनका बैकग्राउंड या तो बीटेक का है या फिर उनका बैकग्राउंड कॉमर्स का है, क्योंकि ऐसे स्टूडेंट्स पहले से ही टीजीटी पीजीटी तो दे ही नहीं पा रहे थे। अब यहाँ पर उन्होंने पीआरटी के लिए भी डाउट बना दिया है, तो ना तो वो पीआरटी के लिए एलिजिबल हो पा रहे हैं अब, ना टीजीटी पीजीटी के लिए हो पा रहे हैं। तो उनका सबसे बड़ा डाउट है और दिक्कत उन्हीं लोगों को है। तो मैं ऐसे स्टूडेंट को सजेशन दूंगी कि अभी तक जुडिशरी की तरफ से कोई भी ऐसा निर्णय नहीं आया है जिससे आप ये कह सकते हैं कि आपको जो है पीआरटी से यहाँ पर अलग किया जा रहा है। आप यहाँ पर अपने मन से कुछ भी नहीं कह सकते हैं। जब तक कोई निर्णय नहीं आता है जुडिशरी की तरफ से तब तक आप यहाँ पर कुछ भी नहीं कह सकते हैं। तो आप इस केस में यहाँ पर पेशेंस रखिए, कुछ दिनों बाद आपको खुद ही क्लियर हो जाएगा कि आप आने वाली VACANCY में पीआरटी पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे या फिर नहीं होंगे। अब बात आती ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने बीटेक नहीं किया है, ना तो वो कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, तो वो तो पहले से ही टीजीटी पीजीटी के लिए एलिजिबल हैं ही। तो आप अपना जो टाइम है वो टीजीटी पीजीटी में दीजिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि टीजीटी पीजीटी के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। वहाँ पर आपके सब्जेक्ट्स जुड़ जाते हैं, वहाँ पर आपको ज़्यादा मेहनत करना है, तो आप अपना टाइम अपने टीजीटी पीजीटी को दीजिए। अगर आप आगे चल के पीआरटी के लिए भी एलिजिबल होते हैं तो एटलीस्ट आप यहाँ पर टीजीटी पीजीटी से तो तैयारी कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आप अपने पीआरटी को भी समय दे दे दीजिएगा। अब यहाँ पर दू-, दूसरा डाउट है वो है कि KVS का रिजल्ट को लेकर कि इस बार जो बीएड वाले स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पीआरटी के लिए पेपर दिया है उनका रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। एक चीज़ आप अपने मन से सोचिए कि अगर KVS को ऐसा कुछ करना होता कि बीएड वालों को पीआरटी के लिए एलिजिबल नहीं करना होता तो KVS पहले से इस चीज़ को मेंशन कर देता, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने साफ-साफ मेंशन किया कि आप लोग एलिजिबल हैं। जब उन्होंने पहले से ही मेंशन किया है तो अब वो रिजल्ट को नहीं रोकेंगे। ये आपका फिक्स है कि अब वो रिजल्ट को नहीं रोकेंगे, क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें ऑलरेडी हो चुकी हैं, आपका एग्ज़ाम भी हो चुका है, आपका दो चार दिन में रिजल्ट भी आने वाला है, तो यहाँ पर तो आपका कोई चांस ही नहीं कि आपका रिजल्ट रोका जाए।
तो यहाँ पर आप अपने इंटरव्यू की तैयारी कीजिए, अपने डेमो टीचिंग की तैयारी कीजिए, इन सब चीज़ों को ना ही सोचिए तो अच्छा है। आप सभी के रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन आएगा। आपने मेहनत की है तो आप बेहतरीन रिजल्ट के लिए बिल्कुल तैयार रहिए। अपनी तैयारी को अपना टाइम दीजिए, अपने डेमो टीचिंग को टाइम दीजिए। आशा करती हूँ कि ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। यदि आपको लगता है कि इन इस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत भी हेल्प होती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना ना भूलिएगा।